बारत और इंग्लेंड के बीच मेंचेस्टर ओल्ड ट्रेफड मेदान पर खेले जाने वाले सीरीज का पांचो और आखरी टेस्ट मेच को करोना वाइरस के चलते रद कर दिया गया है BCCI और ECB ने काफी चर्चा करने के बाद ये फैसल लिया है कि टीम में COVID-19 के कई मामले सामने आने के बाद भारती के लड़ियों ने टेस्ट के पहले ही दिन मेदान में उतरने से साफ इंकार कर दिया है जिसके बाद इस मकाबले को रद करने का निरना लिया है भारत हलांगी टेस्ट सिरीज में अभी भी दो एक से आगे है और सिरीज के पांचवे टेस्ट मेच को बाद में आयोजित किया जाएगा BCCI ने बैंच जारी करते हुए गा कि BCCI और ECB के मजबूत रिस्तों को देखते हुए BCCI ने रद हुए टेस्ट मेच को रिश्यू डिल करने के लिए ECB को ओफर दिया है दोनों ही बोर्ड इस मेच को आयोजित करने के लिए विंडो की तलास करेंगे गुरुआर को टीम इंडिया के फिजियो योगेस परमार कोरोना पॉजिवटिव पाए गए थी जिसके बाद भारत के गेम में हड़कम मच गई थी हलागी टीम इंडिया के सभी की लाडियो के RTPCR टेस्ट के मताबिक सभी की रिपोर्ट नेगिटिव आई थी यह माना जा रहा है कि पांचवा टेस्ट अगले इंग्लेंड दोरे पर होने की उमीद है अगले साल भारत लिमिटेड ओरो इस सीरीज खेलने के लिए इंग्लेंड दोर करेगी इस मैच के रद होने के बाद भारत ने अभी 14 साल बाद इंग्लेंड की सरजमी पर टेस्ट मैच को जीतने का मौका गवा दिया है अलागि टीम इंडिया के पास अभी मौका है लेकिन उसके लिए टीम इंडिया को इंतजार करना होगा दोस्तों फिरकेट की ऐसी ही लेटेस्ट अबडेट जानने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लीजेगा